नमस्कार, स्वागत है आपका Prime tv के खास प्रोग्राम समय चक्र में और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित रविशंकर ज्योतिष आचार्य। तो आज पंडित जी से हम जानेंगे कि आज का पंचांग क्या कहता है और स्वागत है पंडित जी आपका हमारे खास कार्यक्रम समय चक्र में।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। ओम बृहस्पते नमः, ओम बृहस्पते नमः, ओम बृहस्पते नमः, ओम बृहस्पते नमः, ओम बृहस्पते नमः। आज का पंचांग विक्रम संवत 2080 कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि है। आज बेहद खास दिन है। दिन बृहस्पतिवार, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, चंद्रमा मीन राशि में स्थित। आज जो 23 नवंबर 2023, सूर्योदय सुबह छह बजकर इकतीस मिनट, सूर्यास्त सायं पाँच बजकर तेरह मिनट पर। राहु काल का समय है दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट से दो बजकर चौवन मिनट तक। आज जो योग है वो वज्र सिद्ध योग है। आज कोई भी कार्य करेंगे तो सिद्धि जरूर मिलेगी।
तो अभी हमने पंडित जी से जाना कि आज का पंचांग क्या कहता है। अब इसी कड़ी में आगे हम जानेंगे पंडित जी से कि आज के राशिफल यानी कि मेष, वृषभ और मिथुन क्या कहते हैं और इनके सितारे क्या कुछ कहते हैं आज।
देखिए, पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए धन प्राप्ति का योग बढ़ रहा है। किसी प्रकार की सहायता मिलने के भी आसार हैं। आज किसी भी व्यक्ति की अगर आप सहायता करते हैं, खुले दिल से करिए, तो आपको कार्य में जरूर सिद्धि मिलेगा। दूसरी राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज कठिनाइयों का संकेत है आपके लिए, तो थोड़ा सावधान रहें, आत्मविश्वास बनाए रखें। साथ ही आप आसपास देखें और फिर उसके बाद निर्णय करेंगे तो आज आपके लिए अच्छा रहेगा। तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए अधिक परिश्रम का फल मिलने का योग है। जो आप पूर्व में किए हुए परिश्रम, उसका फल मिलने का दिन है। कार्य क्षेत्र में धन लाभ के योग के संकेत हैं। आज नया घर या वाहन खरीदना चाहते हैं तो आपकी मनोकामना पूर्ण हो सकती है।
जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि मेष, वृषभ और मिथुन राशि के सितारे क्या कहते हैं, अब इसी कड़ी में हम जानना चाहेंगे पंडित जी से कि पंडित जी कर्क, सिंह और कन्या राशि के सितारे क्या कुछ कहते हैं।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए पारिवारिक धन लाभ का योग बन रहा है। कानूनी मामलों में सावधान रहें। एक मजबूत नींव की शुरुआत कर सकते हैं आज के दिन और सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। तो ये आज आपके कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आगे रुख करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए व्यापार में साझेदार का पूरा सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन हिसाब किताब में भी आप ध्यान रखें। आज ज्यादा भावुक ना हो, प्रेम संबंध मधुर होंगे और साथ ही आप कार्य क्षेत्र में तरक्की के योग बन रहे हैं। अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन आपके अनुभव से काम करने का दिन है। अगर आपको जो अनुभव है उस क्षेत्र में कार्य करेंगे तो आपका कार्य अच्छा रहेगा। अपने सपनों पर आज विशेष ध्यान दें। अगर आप कुछ सोच रहे हैं तो उस पर विशेष ध्यान दें। साथ ही किसी से तर्क करने से बचें। आप अपने मन को शांत रखें और किसी से ज्यादा वार्तालाप या अग्रेसिव होकर बात ना करें, तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा।
जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि कर्क, सिंह और कन्या के सितारे क्या कहते हैं, लेकिन हम आपसे लगातार कहते हैं कि राशिफल जानना तो सही है क्योंकि उससे हमें पता चलता है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं, लेकिन कर्म पर भी ध्यान देना चाहिए। अब इसी कड़ी में आगे हम रुख करते हैं तुला, वृश्चिक और धनु राशि की ओर।
तुला राशि। तुला राशि वाले जातक जिस लड़ाई को आप काफी समय से लड़ रहे हैं उसमें आज आपको विजय मिल सकती है। उसमें सफलता के योग से आप खुश रहेंगे। साथ ही आपको आज के दिन अच्छा लाभ रहेगा। आज का दिन आपके लिए अच्छा भी रहेगा। आपके किए हुए मानसिक संतुष्टि बढ़ेगी। आपके कार्य किए हुए से आपकी मानसिक संतुष्टि बढ़ेगी, जिससे आप तरक्की के योग जाएंगे। अगली राशि का रुख करते हैं वृश्चिक राशि। दृढ़ विश्वास के साथ आगे बढ़ेंगे तो आज के लिए आपका दिन अच्छा रहेगा। साथ ही विशेष लाभ के भी योग हैं और न्यायालय संबंधित कार्य अगर कोई आपके रुके हुए हैं तो वो सिद्ध होंगे। धनु राशि आती है। कोई भी निर्णय सोच समझ कर लेंगे तो आपके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। साथ ही आपको कानूनी लड़ाई में विजय प्राप्त हो सकती है और संतान प्राप्ति के योग भी हैं। बस लालच से बचें। आज कोई अगर व्यक्ति आपको लालच दे रहा है तो बहुत सावधानी से उसमें आगे बढ़ें।
तो चलिए आगे रुख करते हैं मकर, कुंभ और मीन राशि के बारे में। तो पंडित जी हम जानना चाहेंगे कि मकर, कुंभ और मीन राशि के सितारे क्या कुछ कहते हैं।
अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए तनाव और चिंता के मन से आप विचलित रहेंगे। आज आपका मन थोड़ा अशांत रह सकता है। यदि आप समाधान चाहेंगे तो हालत से सामना कर सकते हैं। साथ ही समय और साहस का परिचय देते हुए आप कार्य करेंगे तो कार्य सिद्ध होंगे। अगली राशि की बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज आपका अनुभव आपके काम आएगा। किसी से प्रतिरोध ना करें, यानी किसी से आप प्रतिरोध करेंगे तो आपका नुकसान हो सकता है। साथ ही आप अपने चीजों को सावधानी से करेंगे तो आज आपके लिए बदलाव का योग है और आपका दिन अच्छा रह सकता है। अगली राशि मीन राशि। मीन राशि वाले के लिए विवाह में, अगर विवाह में विलंब हो रहा है तो आज आपका विवाह के योग बन रहे हैं, आप कहीं संपर्क हो सकता है। साथ ही आप विवाद से भी बचें। अगर आपके जीवन में निजी उलझन है तो उसको सुलझा लें, नहीं आज के दिन उसमें भी कठिनाई आ सकती है। साथ ही परिवार का विशेष ध्यान रखें और आपका अगर स्वास्थ्य खराब रहता है तो उसका भी विशेष ध्यान रखें, सावधानी रखें, आपके लिए दिन अच्छा रहेगा।
पंडित जी, एक सवाल ईमेल के माध्यम से हमारे पास आ रहा है। सवाल है कानपुर से प्रीति का और उनकी जन्मतिथि है 18 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, समय है रात का बारह बजकर पैंतीस मिनट पर। और प्रीति की जो स्वाति की जो समस्या है वो ये है कि उनका करियर में, अ, ज़्यादा कुछ खास नहीं चल रहा है और उनको सफलता नहीं मिल रही है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे आप स्वाति के लिए?
देखिए, इनकी जो कुंडली तैयार हुई है, जो आप डेट बताए हैं 18 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानबे, ठीक है, इस हिसाब से इनकी जो जन्म कुंडली तैयार हुई है वो वृश्चिक लगन तुला राशि की है और इनका जो है महादशा चल रही है, शनि में शनि में राहु चल रहा है। इनको कैरियर को लेकर, कैरियर का स्वामी इनके दसम भाव का स्वामी सूर्य है, तो इनको और जो इनकी कुंडली में सूर्य बैठे हुए हैं वो अस्त के बैठे हुए हैं, तो इसलिए इनको सूर्य को मजबूत करना होगा तो इनके कैरियर में काफी तरक्की होगी। नहीं तो स्थान परिवर्तन, कॉन्फिडेंस, अपनी बातें ना रख पाना, साथ ही संकोच करना, अपनी बात किसी से कहते हुए संकोच करना, ये सब स्थिति आ सकती है। तो इसलिए इनको सूर्य का उपाय करना चाहिए। बाकी वृश्चिक लगन है और तुला राशि है, शुक्र की राशि है, राशि राशि स्वामी जो हैं चतुर्थ हाउस में बैठे हुए हैं, आपके करियर को देख रहे हैं, तो आप अगर नौकरी की इच्छा रखती हैं तो आप सूर्य का उपाय करिए, साथ ही नौकरी में भी प्रबल योग आपके बन रहे हैं। साथ ही अगर आप व्यापार करना चाहते हैं तो आपका जो राशि स्वामी शुक्र है वो आपके अच्छे स्थान पे बैठे हैं, वहां पर बुध भी विराजमान है, सूर्य भी विराजमान है, तो आप अपनी चीजों को सही ढंग से कर पाएंगे। आप कपड़े से संबंधित कार्य कर सकते हैं। आप, आपके धन भाव का स्वामी धनु है, तो आप शिक्षा से संबंधित भी कार्य कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहे।
तो जैसा हमने पंडित जी से जाना कि स्वाति को सूर्य को प्रसन्न करना होगा, साथ ही साथ अपने करियर की ओर ध्यान लगाना होगा। अगर हम किसी भी चीज़ को पाना चाहते हैं तो हम उसे मतलब उसकी ओर ध्यान लगाएं और अपने तरफ से अच्छा कार्य करें, उसकी लगातार प्रयास करते रहें तो हमें सफलता जरूर मिलेगी। इसी के साथ आगे हम बढ़ते हैं, पंडित जी से जानना चाहेंगे कि आज के दिन का विशेष क्या है।
देखिए, आज तो विशेष दिन ही है, क्योंकि आज श्री हरि विष्णु का दिन है, बृहस्पतिवार भी है और प्रबोधनी एकादशी है जो कार्तिक मास में पड़ती है। प्रबोधनी एकादशी को शास्त्रों में ऐसा वर्णन है कि प्रबोधनी एकादशी को जब तक दान पुण्य करने से, स्नान दान करने से अगर चंद्रमा और सूर्य ग्रहण लगा है, आप पूरी रात जग कर पाठ कर रहे हैं, उसके बाद स्नान के बाद आप स्नान के बाद दान पुण्य कर रहे हैं, उससे कई हजार गुना फल आपको प्रबोधनी एकादशी के दिन मिलता है। तो इस दिन आप कोशिश करें सात्विक रहें और साथ ही आपको स्नान ध्यान करके दान जरूर करना चाहिए, तो आपका जीवन धन्य हो जाएगा और आप मोक्ष की प्राप्ति होगी आपको जीवन में और सारे सुख सुविधाओं से परिपूर्ण रहेंगे। प्रबोधनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह भी होता है। भगवान विष्णु ने शालिग्राम के रूप में मां तुलसी से विवाह किया था। इसी दिन को खास माना जाता है। तुलसी विवाह के दिन विवाह के नाम से भी जाना जाता है। अपनी माताएं बहनें विशेषकर जो कार्तिक मास में डेली तुलसी माँ की पूजा करती हैं, साथ ही शाम को दीपक जलाती हैं, वो उनके लिए ये दिन खास होता है। आप अपना पूरे श्रृंगार का सामान माता जी को अर्पित करती हैं, उनका पूजन अर्चन करती हैं, उनको भोग लगाती हैं और घी का शुद्ध दीपक जलाती हैं, तो आपके घर में लक्ष्मी की कमी नहीं रहेगी और भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, माँ तुलसी की हमेशा कृपा बनी रहे।
जैसा कि पंडित जी हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या तुलसी विवाह सिर्फ विवाहित महिलाएं ही कर सकती हैं या कुमारी कन्याएं भी कर सकती हैं?
देखिए, तुलसी एक आस्था का प्रतीक है। तुलसी माँ सभी का कल्याण करती हैं, तो विशेष पूजा तो विवाहित महिलाएं भी कर सकती हैं, अविवाहित कन्याएं भी पूजा कर सकती हैं। वो अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए माँ तुलसी की विशेष पूजा कर सकती हैं। साथ ही जो भी व्यक्ति आप युवा अवस्था, बाल अवस्था, युवावस्था या आप वृद्धावस्था में जो भी आपसे जाने अनजाने में पाप हुए हैं, अगर प्रबोधनी एकादशी के दिन आप स्नान ध्यान करके दान पुण्य कर लेते हैं तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है, सारे पाप आपके धुल जाते हैं। खासकर अगर गंगा में स्नान करके ये कार्य कर लेते हैं, बहुत अच्छा है। अगर आप गंगा नदी नहीं जा सकते हैं तो हर घर में हिंदू परिवारों में गंगा जल होता है, आप गंगा जल डालकर स्नान करिए और आपके सारे कार्य सिद्ध होंगे। साथ ही प्रबोधनी एकादशी बेहद खास है क्योंकि इस बार बृहस्पतिवार को ही पड़ रही है, तो और भी खास बनाता है और लोगों को अपने कार्य सिद्ध करने के लिए बहुत सुनहरा अवसर होता है। इसमें अगर विधि विधान से आप पूजा करते हैं माँ तुलसी की, भगवान विष्णु की, तो शालिग्राम की, तो आपको विशेष पुण्य के भागीदार आप बन सकते हैं।
तो पंडित जी, आज का दिन किस राशि के लिए कितना अनुकूल होने वाला है, हम ये भी जानना चाहेंगे।
देखिए, आज का दिन मेष राशि, वृषभ राशि, साथ ही कर्क राशि, धनु और मीन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है। साथ ही आप और शेष राशियों के लिए थोड़ा प्रतिकूल हो सकता है, मिला जुला असर दे सकता है, तो ऐसे लोग सावधान रहें। बाकी इस समय जो है अभी सूर्य मंगल की युति चल रही है, जिनके कुंडली में मंगल अच्छा नहीं है या सूर्य अच्छा नहीं है, उनको थोड़ा संभल के रहना होगा, क्योंकि द्वादश भाव में इस समय मंगल सूर्य की युति है, जिससे कि अगर आप वाहन वगैरह भी चलाते हैं तो बहुत सावधानी से चलाने का ध्यान दीजिएगा, नहीं तो कोई ना कोई दिक्कत हो सकती है। इसकी विशेष ध्यान आप लोग रखें।
तो आज जैसा कि पंडित जी ने बताया कि आज का दिन किस राशि के लिए कितना अनुकूल होने वाला है, आज के दिन खास और भी है क्योंकि आज तुलसी पूजा है और तुलसी पूजा के दिन हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं। फिलहाल अब वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। मिलते हैं आपसे नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए आप देखते रहें Prime tv.